इन तीनों डोंगों में सात आठ बोरी निकल आता है। ये देखो, ये ये देखो, ये डोंगा बोला जाता है। ये डोंगा लकड़ी का है कि टीन का है? अच्छा, टीन के डोंगे होते हैं। मैंने बताया सिंघाड़े हमको ऐसे ही मिल जाते हैं, बट देखो कितनी मेहनत लगती है। जान के, जान का भी खतरा होता है। अगर ये नाव पलट गई तो इसमें से तैरना, कितना भी बड़ा तैराक हो तो इसमें से निकल ही नहीं पाएगा। क्यों दादा? ये दादा बोल रहे हैं इनको पानी वाला सांप कई बार काट चुका है। बोले इतना नशा हो जाता है जितना एक क्वार्टर नहीं होता है, यानी देसी शराब का पौआ, उतना नशा हो जाता है। मैं अभी जहाँ पर बैठा हूँ एक सिंघाड़े के तालाब के किनारे। मैं आपको दिखाऊंगा कि सिंघाड़े निकलते कैसे हैं, कहाँ बनते हैं सिंघाड़े। और ये है सिंघाड़े का तालाब, जिसके मालिक ने मुझे टाइम दिया था सात बजे आने का, बट मैं साढ़े छः बजे आ गया, लेकिन वो अभी तक नहीं आए। टाइम हो गया आठ का। तब तक मैं आपको दिखाता हूँ सिंघाड़े की बेल। ये होती है सिंघाड़े की बेल, और जितनी ये ऊपर होती है उससे कहीं ज़्यादा नीचे इसकी जड़ होती है। ये देखो, ये आपको दिखाई दे रही होगी, ये हल्की रोएदार है इसकी जड़, जो ज़मीन तक सात आठ मीटर होती है। ये तालाब भी काफ़ी गहरा है और ये सिंघाड़े लगे हुए हैं। ये देखो, ये सिंघाड़े, ये भी कच्चे सिंघाड़े हैं, क्योंकि इसकी तोड़ शाम को हो चुकी है। इसमें जो अभी सिंघाड़े बचे होंगे, मुझे लगता है इस तालाब के जो मालिक थे, कल शाम को जब मैं आया था तो मैं वीडियो बनाने के पर्पज़ से नहीं आया था, ना ही मैं कोई इक्विपमेंट लाया था वीडियो बनाने वाला। तो इसके तालाब के सिंघाड़े निकाल रहे थे वो, कई एक बोरी सिंघाड़े निकाल के, हो सकता है वो मंडी ले गए होंगे, इस वजह से लेट हो गए होंगे। चलिए मैं थोड़ी देर इंतज़ार करता हूँ, नहीं तो फिर शाम को दिखाता हूँ आपको सिंघाड़े किस तरह से ये लोग तालाब से सिंघाड़े निकालते हैं, क्या प्रक्रिया होती है, फिर क्या करते हैं, इसमें नाव चलाते हैं या ट्यूब, जो ट्रैक्टर और बड़े टायर वाले ट्यूब होते हैं उनसे निकालते हैं, वो आपको दिखाएंगे। बट यहाँ जहाँ तक मुझे पता है, ये छोटी छोटी नाव होती है टीन के पीपे की, उसमें लकड़ी लगी होती है, उससे ये सिंघाड़े निकालते हैं। और उसमें ज़्यादा जगह नहीं होती है, आगे एक आदमी बैठ जाए और पीछे वो सिंघाड़े डालते रहते हैं। तो ये होती है सिंघाड़े। और इसमें उन्होंने, हाँ मुझे पता चली है, सिंघाड़े में कई एक वैरायटी भी होती हैं, जैसे एक कांटेदार सिंघाड़ा, लेकिन ये कांटेदार है, लेकिन इसका जो कांटा है सिंघाड़े का वो मुलायम कांटा है और बहुत हार्ड काटेगा। जिसका आटा बनता है वो हार्ड काटेगा, उसके, उसका जो कांटा होता है बहुत शार्प होता है और छूते ही आपके शरीर में घुस जाएगा, तो उसका आटा बनता है। और ये सिंघाड़े आते हैं व्रत के काम में, और अभी जो आपके घरों में मिल रहे होंगे वो सिंघाड़े हैं ये। इनको उबाल कर खाएं चाहे जैसे खाएं। और ये है पूरा तालाब, अभी आपको दिखाते हैं पूरा तालाब। और मैं जूते पहने हुए हूँ तो इस वजह से यहाँ के सिंघाड़े तोड़ लिए गए। अभी आपको दिखाते हैं।
मुझे तैरना नहीं आता, इस वजह से मैं रिस्क नहीं ले रहा हूँ। हाँ ये देखो, एक सिंगाड़ा मिला मुझे, ये देखो, ये ये मैंने तोड़ लिया सिंगाड़ा, ये। और ये देखो, इसके जो कांटे हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, और जो हार्ड कांटे के आता है, मतलब इसके जो बहुत शार्प कांटे होते हैं, उनका बनता है आटा। ये सिंघाड़े नॉर्मल खाने के काम आते हैं, जो घरों में आजकल खाने को मिलते हैं। दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ तब तक आपको सिंघाड़े का पूरा तालाब, क्योंकि यहाँ के मालिक मुझे बता के गए थे मैं सात बजे आ जाता हूँ, बट वो अभी आए नहीं। तो अब बज चुके हैं साढ़े आठ। दोस्तों अभी बजे हैं सुबह के साढ़े आठ, और इस तालाब के जो मालिक हैं जिन्होंने इसमें सिंघाड़े डाले हैं, उन्होंने बताया था कि मैं सुबह साढ़े छः बजे या सात बजे के करीब आ जाता हूँ सिंघाड़े तोड़ने, बट वो अभी तक आए नहीं और मैं यहाँ पर साढ़े छः बजे आ गया था। तो तब तक मैंने सोचा कोई है नहीं, और ये सिंघाड़े हैं और इसमें सिंघाड़े की बेल। उन्होंने कल शाम को मुझे बताया था कि थोड़ी बहुत जो सिंघाड़े के भी इसमें कीमत चल रही है वो है करीब तीस रुपये पर केजी, और यहाँ इसमें एक टाइम पे वो निकाल लेते हैं सात से आठ कुंटल सिंघाड़ा। कल शाम को वो कई एक बोरा भर के लेके गए थे बोरी। तो ये एक तालाब ये है, ये करीब होगा एक एकड़ में होगा, हाँ शायद। और एक दूसरा तालाब वो है जो वहाँ पर, इन दोनों तालाबों में पड़े हुए हैं सिंघाड़े। बट ये तालाब अभी नया बना है, ये इस साइड वाला, क्योंकि ये तालाब बहुत पुराना है और ये तालाब अभी नया बना हुआ है, जिस वजह से जब मैं आया था लास्ट टाइम तब ये तालाब नहीं था, यहाँ पर खेत होता था। और ये बहुत पुराना तालाब है, ये वाला तालाब बहुत पुराना है, आपको दिखाते हैं। ये देखो, इसमें भी सिंघाड़े पड़े हुए हैं। ये देखो, ये ज़्यादा गहरा तालाब नहीं है क्योंकि ये खेत होता था किसी समय। ये देखो, ये किसी समय खेत होता था, इस वजह से इसकी बेल जो है ज़्यादा नॉर्मल है, इसमें भी सिंघाड़े बने भी नहीं। ये देखो, और ज़्यादा पुराने भी सिंघाड़े। ये देखो, अभी इसमें सिंघाड़े, ये यही बनेंगे सिंघाड़े। ये देखो जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एंड में सिंघाड़े बनते हैं। और ये पूरी सिंघाड़े की बेल है। और ये गहरा तालाब नहीं है, ये वाला बहुत गहरा तालाब है, इसमें पानी कभी ख़त्म ही नहीं होता इस वाले तालाब में। इसको मरघट ताल बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर गांव के छोटे-छोटे बच्चों जो अर्ली एज में डेथ हो जाती है उनको यहाँ पर दफन कर दिया जाता है। चार न्यूबॉर्न मतलब तुरंत पैदा हुआ बच्चा और दो से तीन साल के बच्चे को यहाँ पर गड़ा दिया जाता है। जैसे यहाँ पर कोई बच्चा गड़ा हुआ था, नहीं ये तो खैर पेड़ का है। ये है तालाब। अभी मैं आपको दिखाता हूँ सिंघाड़े, अगर मुझे मिलते हैं तो आपको दिखाऊंगा। इसमें नहीं है। हाँ ये देखो, ये देखो दो सिंघाड़े मिले मुझे, मिले ये बेल। और ये जो आपको इसकी बेल जो होती है बहुत गहरी, ये देखो ये दो से तीन, तीन नहीं चार से पाँच मीटर लंबी होती है। और ये सांप की कुचली भी लटकी हुई है इसमें, ये देखो ये पानी वाले सांप की, ये देखो ये जो है पानी वाले सांप की केचुली है, ये देखो है। ये देखो ये सिंघाड़े। अभी मालिक है नहीं तो मैं उसकी अनजाने में चोरी कर रहा हूँ, बट ये चोरी नहीं है क्यों मैं आप लोगों को तो बता रहा हूँ। ये छोटा सिंघाड़ा है बट ये काम का नहीं है। देखता हूँ और नहीं, क्योंकि ये बहुत, ये वाला देखते हैं, ये बहुत गहरा पानी है, यहाँ पर तुरंत गहरा पानी है। अगर चाहूँ, ये देखो ये चार, एक सिंघाड़ा मेरा गिर गया कहीं। हाँ ये देखो ये चार पांच सिंघाड़े मैंने तोड़ ली।
और आपको अब दिखा देते हैं पूरा तालाब। ये देखो, बाकी की वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा शाम को, क्योंकि जब वो सिंघाड़े निकालेंगे, कैसे निकाले जाते हैं इस तालाब से सिंघाड़े, मैं आपको पूरी डिटेल से वीडियो बनाऊंगा। बट अभी के लिए इतना ही, इसी वीडियो में आगे कंटिन्यू होगा और ये वीडियो बन जाएगा लगभग 10 से 15-20 मिनट का बन जाएगा। दोस्तों, जैसा मैंने आपसे वादा किया था कि शाम को मैं यहाँ आऊँगा और इन लोगों से मिलाऊँगा। देखिए, ये अपनी छोटी सी नाव बनाए हुए हैं। इसको क्या बोलते हैं आप नाव को? डोंगा? हाँ, ये नाव नहीं डोंगा होता है, जिसमें आगे बैठते हैं और पीछे सिंघाड़े तोड़ तोड़ के रखते हैं। ये देखिए, ये देखो, इस तरह से सिंघाड़े निकाले जाते हैं। और एक जन वो हैं, वो आपको दिखाते हैं। इधर से सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ रही है, तो आपको ये देखो, अब ये लोग यहाँ पर लगाएंगे अपना इस जगह पर, क्योंकि यहाँ से वो बोरी में भरेंगे अपने सिंघाड़े। इस तरफ आते हैं तो इनसे बात करते हैं और बताते हैं आप लोगों को। तब तक देखिए आप किस तरह से सिंघाड़े तोड़े जाते हैं। ये सिंघाड़े की बेल, ये पानी के अंदर कितनी गहरी होती है? मतलब अच्छा, पानी कितना गहरा है यहाँ पे? अच्छा, बोल रहे पानी आदमी डूब जाएगा, इतना गहरा है। अभी इनसे मिलाते हैं और आपकी बात कराते हैं। एक जन ये दादा हैं, एक जन वो, एक जन वो पीछे आ रहे हैं। तीन लोग हैं और तीन डोंगा चल रहे हैं। देखिए इस तरह से। एक जन वो आ रहे हैं, इन्होंने अपनी नाव किनारे लगा ली है, डोंगा। अब यहाँ से ये बोरी में भरेंगे सिंघाड़े। ये देखो, ये डोंगा किनारे लगा लिया है। ये देखो दादा, एक जन वो आ रहे हैं सामने। अब इन्होंने इन सिंघाड़ों को, इसमें हरे और ये लाल सिंघाड़े अलग-अलग होते हैं कि एक ही होते हैं? अच्छा, एक ही सिंघाड़े होते हैं। अच्छा, रंग अलग-अलग है। मुझे लगा वैरायटी अलग-अलग होती है। हाँ, ये देखिए, आपको मेरे पीछे सिंघाड़े दिखाई दे रहे हैं। ये दादा लोग हैं जो यहाँ पर इतनी मेहनत करके सिंघाड़े निकालते हैं और आप लोगों को मिल जाते हैं आराम से। आपको लगता होगा कि सिंघाड़े कैसे बन निकलते हैं। ये मैंने आपको पूरी प्रोसेस दिखा दी है और अभी बताते हैं किस तरह से सिंघाड़े कब कौन से सीज़न में डाले जाते हैं और कब तक निकलते हैं, ये सारी जानकारी आपको मिलेगी हमारे चैनल पर। बने रहिए मेरे साथ। ये देखिए, और वो तीसरे लोग भी आ गए। ये सिंघाड़े की बेल कब डालते हैं आप? अच्छा, बैसाख के महीने में पड़ते हैं, यानी ये मई जून के महीने में इस, हाँ जून में डाले जाते हैं ये बैसाख में। और कितने दिन चलती है आपकी फसल? हाँ दादा, अच्छा, ये दादा बोल रहे हैं दो महीने तक फसल चलेगी। और मतलब अगर अगर सिंघाड़े ख़त्म हो जाते हैं तो उसके बाद ये बेल इसी में छोड़ दी जाती है, मतलब कि नहीं?
खत्म हो गया सब गलिया जाए।
अच्छा, गल जाती है। अच्छा, और कितने रुपए बिक रहा है अभी आपका सिंघाड़ा?
हज़ार बीस बाईस रुपया।
बस इतनी मेहनत करने के बाद आप बीस रुपए सिंघाड़ा बेच रहे हैं, बताइए।
और का भैया
आप लोगों को लगता होगा कि ये सिंघाड़े हमको ऐसे ही मिल जाते हैं, बट देखो कितनी मेहनत लगती है।
अरे
जान के जान का भी खतरा होता है। अगर ये नाव पलट गई तो इसमें से तैरना, कितना भी बड़ा तैराक हो तो इसमें से निकल ही नहीं पाएगा।
करने नहीं
क्यों दादा?
करिए ना तो
अच्छा, तैर नहीं पाएगा तो आप लोगों को डर नहीं लगता?
डरवा में का लगे
हाँ, जैसे अगर बाई चांस नाव पलट गई।
तुम निकले आओ चाहिए।
अच्छा
जा तू तो ना ना निकल पे जे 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 तो निकले
अच्छा, आप लोग निकल आते हैं, आपको प्रैक्टिस है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो मतलब ये बताइए आप, जैसे ये सिंघाड़ा है, आप इसका आटा बनता है या क्या कैसे?
पहले लेत ना। आटा आटा जो तेरे खाओ जा तेरे सब्ज़ी खा गए तो खा सब्ज़ी खा आटा आटा जाकर बन जाता मेरे पकड़ ले फिर आटा बन जाता।
अच्छा अच्छा, आट, आटे वाला सिंघाड़ा दूसरा? अच्छा अच्छा, जो लोग व्रत में आटा खाते हैं।
हाँ
अच्छा अच्छा, तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको दिखाया, ये देखो दादा हैं, ये तीन लोग हैं। और आप यहाँ कितने बजे आ जाते हैं?
आठ बजे आई आप।
अच्छा, आठ बजे। आज आ, आ, आज आठ बजे तक मैं आपका इंतज़ार करता रहा, लेकिन आप नहीं मिले।
लेट लेट खाना पीना लेट हो जाता।
हैं? अच्छा, खाना खाने की वजह से लेट हो गए थे। आप लंगड़ा रहे हैं मतलब क्या कुछ?
अरे चोट लगी भैया गिर पड़े थे।
अच्छा, अभी ताज़ी चोट है पुरानी?
अरे भी हाल है।
अच्छा अच्छा, ये दादा की
और तो और तो तो चलन लगे।
ये दादा के पैर में समस्या है, देखो कैसे चल रहे हैं, ठीक से चल भी नहीं पा रहे हैं।
और तो तो चलन लगे
अच्छा अच्छा, दो साल पहले चोट लगी थी।
खटिया पर जाते ही।
अच्छा।
तो अब देखिए, अब आपको दिखाएंगे ये सिंघाड़े उसमें से पैकेट में भरते हैं अपनी बोरी में। और बोरी में भरने के बाद सुबह मंडी कितने बजे ले जाते हैं दादा?
जाते चार बजे।
अच्छा, चार बजे मंडी। आप ही जाते हैं कोई और जाता है?
नहीं और लड़का था।
अच्छा, इनका लड़का जाता है, बोले इनका बेटा है वो सुबह चार बजे मंडी ले जाता है। तो मंडी में बीस बाईस रुपए का भाव मिलता है।
और
बताओ, इतनी मेहनत करने के बाद अब आप बोल रहे हैं, ये भी किसानी ही है भाई।
और
<laughs> हाँ, ये ना समझिए कि मतलब ये सिंघाड़े वाले किसान हैं भाई, खेती है ये किस सिंघाड़े की।
खेती है बात जब जामे लागल जामे लगत लागत जामे खादियो पर
हाँ हाँ, बोल रहे। अच्छा, इसमें खाद खादी वगैरह पड़ती है?
निरी खादी पत पत डाइयो पर यूरियो पर दवा पत निरी।
अच्छा, अब जैसे खाद मछली वगैरह नहीं मर जाती इसमें? हम्म।
बाप दवा दूसरी आओ दवा।
अच्छा अच्छा, इसके लिए दूसरी दवा आती है।
जामे झेल जामे जर कम आओ।
अच्छा, और इसमें इसमें सांप वगैरह भी मिलते होंगे?
हाँ बस हम लोग क्या करेंगे? तो पनेरा हो।
अच्छा, दादा बोल रहे पान पानी वाले सांप मिलते हैं लेकिन उनमें जहर नहीं होता, तो चिंता की बात बात नहीं होती, लेकिन हाँ फिर भी रिस्क रहता है।
वो बात क्या है अरे के क्वार्टर भरे नशा नहीं बामो है बंदा।
हाँ बोल रहे, आपको वैसे काटा है कभी सांप ने?
हाँ मैं मैं सब काटो बने का
अच्छा, ये दादा बोल रहे हैं इनको पानी वाला सांप कई बार काट चुका है। बोले इतना नशा हो जाता है जितना एक क्वार्टर नहीं होता है, यानी देसी शराब का पौआ, उतना नशा हो जाता है।
हाँ। बस तो ही
हाँ, मतलब जान का खतरा नहीं रहता उसमें। तो पानी वाला सांप होता है उसको क्या किलवैक बोलते हैं, पता नहीं।
वहाँ को है तो वह पनेरा सांप है वो तो बाबा पानी सांप हो तो है बाको जहर खत्म हो जाएगा ना। पानी रहता है इसलिए जाओ
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, आप ये काम कितने साल से कर रहे हैं?
बीस साल है
बीसियों सालें हो गई बोल रहे हैं कि मैं ये काम कर रहा हूँ। अच्छा, पिछले साल ये भाव क्या मिला था आपको सिंघाड़े का?
वही मिलो जय जय बाबा।
बीस बाईस रुपए। बताइए, सालें बदल जाती हैं लेकिन किसानों की समस्याएं नहीं बदलती, भाव नहीं बदलते। बताओ, जो भाव पिछले साल बीस बाईस रुपए था आज भी वही है। इन दादा को देखिए कितनी मेहनत करते हैं। आप तीनों लोग भाई भाई हैं या कि सा, साझेदार हैं?
भाई भाई है।
अच्छा, आप तीनों लोग भाई भाई हैं। अच्छा, तो आ, ये तालाब क्या आपका है या कहीं रेंट पे लेते हैं, किराए पे?
ना तहसील से पट्टा कराओ
अच्छा, कितने साल का पट्टा?
दस साल।
अच्छा, तो ये दादा बोल रहे हैं ये जो तालाब है तहसील से दस साल का पट्टा है और दस साल तक इसके अंदर ये सिंघाड़े उगाते रहेंगे। और वो एक उस तरफ तालाब है, वो भी आपका है?
हाँ बहु है।
अच्छा, एक वो नया तालाब बना है, मैंने बताया था वहाँ पर पहले खेत होता था, वहाँ पे वो सामने वहाँ पे।
खेत है वो तो।
अब उसको वो कितना गहरा है?
बहुत परियत पानी है।
अच्छा, वो ज़्यादा गहरा नहीं, मैंने बताया था ना आपको सुबह कि वो ज़्यादा गहरा नहीं है, क्योंकि हाँ बुलडोजर से मट्टी निकाल के उसको तालाब बना दिया, लेकिन ज़्यादा गहरा नहीं है।
बुलडोजर मट्टी निकल
अच्छा अच्छा, ये नाव जो है आपकी डोंगा, इनको कहाँ छोड़ के जाते हैं आप?
पानी
अच्छा, पानी में डुबा के जाते हैं। अभी जाएंगे तो आप डुबा के जाएंगे?
और
अच्छा, कितनी देर रुकेंगे अभी आप यहाँ पे?
अब रुके करे
अच्छा, अच्छा सात आठ बजे तक रुकते हैं, उसके बाद ये चलो अभी आपको दिखाते हैं ये किस तरह से ये माल अपना भरते हैं सिंघाड़े को बोरी में। ये बोरी लिए जा रहे हैं दादा, यही भरेंगे, ये प्लेट है इससे भरेंगे, आपको दिखाते हैं। देखिए दादा ने अपनी प्लेट फेंक दी है और बोरी निकाल रहे हैं। अब इसमें भरेंगे अपना सारा माल यानी सिंघाड़े। और ये सुबह जाएगा चार बजे मंडी, जो इनके बेटे हैं वो ले जाते हैं, बता रहे हैं।
राम अवतार और धर्मपाल और रमेश।
हम्म। अच्छा, आपका नाम रामोतार और अच्छा आपका नाम रमेश है, और वो जो दादा जा रहे हैं उनका रामोतार, और वो आ रहे हैं उनका धर्मपाल।
हमारा रमेश।
अच्छा, तो आप तीन भाई हैं। देखिए दादा अब अपना अपनी बीड़ी पी रहे हैं। उसके बाद ये एक सीजन में कितनी बार निकलते हैं सिंघाड़े? पांच बार निकल आते हैं सिंघाड़े। अच्छा, बोल रहे पांच टूट हो जाती हैं सिंघाड़े की। चलिए, ये अभी आप कितने बो लगभग इन तीनों डोंगों में कितना कितनी बोरी होगा, कितनी बोरी निकल आता है इन तीन, तीनों डोंगों में? आठ बोरी, बो, बोरी निकल आता है इन तीनों डोंगों में, सात आठ बोरी निकल आता है। ये देखो, ये आप लोग अगर देख रहे होंगे तो पता चलता होगा सिंघाड़े में कितनी हर हर किसान की हर फसल में मेहनत है। बस जो लोग एसी रूम में बैठकर बातें करते हैं उनको ही नहीं दिखाई देता है कि किसान किसान कितनी मेहनत करता है। उनके लिए किसान का कोई मूल्य ही नहीं है, कोई फसल हो कोई मतलब ही नहीं है। ये देखिए, जो सरकारें नियम बनाती हैं उनको नहीं दिखाई देती है किसानों की मेहनत। ये देखो, इस तरह से भरा जाता है। एक बोरी में कितने केजी आ जाता है, किलोग्राम आ जाता होगा? चालीस बयालीस किलोग्राम, एवरेज चालीस मान के चलते हैं। सात चौक अट्ठाईस, दो कुंटल अस्सी किलो अगर सात बोरी निकलता है तो। तो बताइए, एक टूट में ये दो कुंटल अस्सी किलो के करीब निकाल लेते हैं। ये देखो, ये डोंगा बोला जाता है। ये डोंगा लकड़ी का है कि टीन का है? अच्छा, टीन के डोंगे होते हैं। मैंने बताया था सुबह, ये टीन के डोंगे होते हैं। और कहीं कहीं ट्यूब ट्यूब बांध के निकालते हैं संग सिंगाड़े, जो ट्रैक्टर के या बड़ी गाड़ियों के ट्यूब नहीं होते हैं, उनमें हवा भर के उनमें निकालते हैं सिंगाड़े, और साइड में जोंगी डाल लेते हैं। बट वो ज़्यादा रिस्की काम रहता है, क्योंकि उसमें पता नहीं कब क्या हो जाए, ट्यूब फट जाए। लेकिन ये सेफ़ और सुरक्षित है। अगर डोंगा पलट भी जाएगा तो भी ये डूबेगा नहीं। हाँ, अगर इसमें पानी भर गया तो वो अलग बात है, लेकिन अगर ये पलट गया तो डूबेगा नहीं। ये लोग सुरज पहली बात ये लोग तैरना, इन लोगों को तैरना आता है।
अच्छा डुबकी मार के बेल काटते हैं। अच्छा तो ये बेल मोल कहाँ से लाते हैं आप लोग? हाँ? अबागढ़ी कहाँ पे है?
बना ले तो
हाँ?
रेत बना ले।
अच्छा इसी से बना लेते हैं। तो मतलब एक साल तक कैसे बनी रहती है?
पानी में रात हर वक्त।
अच्छा अब वैसे आप बता रहे थे कि पानी में गल जाती है फिर एक साल तक ही सुरक्षित।
जो गलिया गलिए इसका जब है जो जमाओ जे।
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा सिंगाड़े को जमा लेते हैं आप लोग। अच्छा अबागढ़ कहाँ पे है ये?
अब अगर है आगरा के पास।
अच्छा आग एटा के पास आगरा। आगरा एटा के पास में अबागढ़। ये लोग अबागढ़ से सिंघाड़े की बेल लाते हैं देखिए। और नहीं तो बोल रहे हैं ये सिंघाड़ा ही जमा लेते हैं और इसकी बेल बना लेते हैं फिर वो डाल देते हैं पूरे में। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो और आप लोगों को इन लोगों की मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। और इसी तरह के ब्लॉग आपको मिलते रहेंगे डेली। हाँ डेली तो नहीं वादा कर सकता बट हाँ सप्ते में एक या दो बार मिलते रहेंगे। जैसे मुझे टाइम मिला मैं आपको ब्लॉग देता रहूँगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।